अब देखो बात जब Netflix के मूवीज के आते हैं तो आदे से ज़ादा जनता मूवीज को किसी दूसरी ही साइट से डाउनलोड करके देखती है, है न? ओ Netflix वालो, payment में UPI और net banking वगेरा का भी option दे दो, इंडिया में ये सब ज़ादा चलता है, तो हाँ भाई बात करते हैं लूडो मूवी की, जिसमें है कहानिया चार, चारों को मिला के बनाया अचार, कभी खटा, कभी मीठा, कभी तीखा, कभी नमकीन, स्टोरी को ऐसे बुना है कि देख के फिसल जाएंगी पैरोतली जमीन, जी हाँ, पहली स्टोरी सुनिए, एक प्यार में पागल छोरा है, नाम है जिसका आलू, प्यार में धक्के खाये जो, लव स्टोरी कभी होती ना चालू, जिसके शादी के बाद भी उसी से है करता प्यार, उसके लिए अभी भी उसका दिल धड़कता है यार, कुछ भी कर जाएगा, लड़ जगड जाएगा, खुश रखने के लिए उसे खुद कंगाल भी हो जाएगा, स्टोरी नमबर दो, छे साल से जो था जेल में बंद, आज वो छूट गया है, पर बिचारे का अपनी बीवी बेटी से रिष्टा अलाचार, कोई पूचता नहीं, कोई लेता नहीं समाचार, पर छूटी सी मिनी जिन्दगी में आती है, जिन्दगी के मायने अपनी छूटी छूटी बातों से समझाती है, इनके स्टोरी में मासूमियत है, और ड्रामा थोड़ा है कम, संभाल लेना खुद को आपकी आखे जरूर होगी नम, स्टोरी नमर तीन, आकाश और शुरुती की है ये कहानी, दोनों की लाइफ एक दूसरे से अंजानी, मिले, बात हुई, और भी कुछ-कुछ हुआ, जो ना कभी सोचा था, वो सब कुछ हुआ, लड़की की उम्मीदे जादा थी, लड़के की इंकम उसके उम्मीद से आधा थी कहानी थोड़ी टिपिकल सी है पर कहीं तो है प्यार दूविधा है किसे चुने किसका है अधिकार और स्टोरी नंबर चार छोटी छोटी बातों से खुश होना चाहते थे राहुल और शिजा की है ये स्टोरी जो लाइफ में कुछ पाना चाहते थे अपनी बेकार लाइफ से जाना चाहते थे दूर पैसो की कमी थी और थोड़े से थे मजबूर पर जिन्दगी एक जटके में ऐसी कर्वट बदलती है पैसा ही पैसा होता है पास में और किसमत संभलती है पर जनाब एक बात का जरूर रखियेगा ध्यान बेशुमार दौलत के साथ ये जिन्दगी नहीं आसान इस फिल्म के डिरेक्टर अनुराग बासु ने इन चारो स्टोरीज को इस तरीके से बुना है कि पहले हाफ में ही आप इन चारो स्टोरीज के साथ अच्छे से घुल मिल जाते हो और लास्ट के अगर दस मिनिट छोड़ दे तो सेकंड हाब जो है मुझे थोड़ा सा स्लो लगा हाँ एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि क्यूकि ये एक नेट्फिक्स की मूवी है तो बिलकुल भी आप इसे फैमिली के साथ बैठ कर नहीं देख सकते गालिया तो है ही पर इंटिमेट सीन ना होने के बावजूद इंटिमेट सीन की आवाजे आपको पूरी फिल्म में बीज बीज में सुनाई देगी तारिफ करना चाहूँगा सारे अक्टर्स की अभिशेक बच्चन ने मेरे एक्सपेक्टेशन से भी जादा अच्छा काम किया है बाकी पंकश्त्रिपाथी, हमारे कालीन भहिया, एक ऐसा सेंट्रल कारेक्टर जिसकी वज़े से ये सारी स्टोरीज और उनके किरदार एक दूसरे के आमने सामने होते हैं दढ़ाई जगडा, प्यार महबत, खून खराबा, सब कुछ है, पर एक बात है, हमारे कालीन भहिया, अमर थे और अमर रहेंगे चारों की स्टोरी में कौन लुडो जीतता है और किसके लुडो लगते है, ये तो आपको फिल्म देखकर ही पता चल जाएगा मैं दूँगा इस फिल्म को चार स्टार, आक्टिंग सभी की बहुत बढ़िया है, लक्षमी के सपोर्टिव एक्टर्स की तरह इसमें आपको ओर आक्टिंग कही पर भी नहीं दिखेंगी डायलोग्स भी सिचुवेशन के हिसाब से एकदम पर्फेक्ट लिखे गया है, इस स्टोरी में चूटी चूटी बातों में हूमर का बड़े संबले हुए तरीके से ध्यान रखा गया है और मूवी की स्क्रिप्ट, इसका स्क्रीन प्ले, इस मूवी की जान है एक स्टार बस मैं इसलिए काटूँगा क्योंकि ये फिल्म शायद और थोड़ी छोटी हो सकती थी बाकि अगर आपने ये मूवी देखी है या नहीं देखी फिर भी आप कमेंट जरू कीजेगा और मेरे बात करने का अंदाज अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो कीजेगा आपका प्यार बहुत माहिने रखता है मिलते हैं अगले वीडियो में बाई